Hi everyone, welcome to my channel. आज मैं आपके साथ corn chaat की रेसिपी शेयर करूंगी। इसे बनाना बहुत ही आसान है और खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। आप इसे इवनिंग में भी ट्राई कर सकते हैं और मॉर्निंग में ब्रेकफास्ट में भी बना सकते हैं। तो चलिए फटाफट शुरू करते हैं बिना देरी किए। पूरा वीडियो देखना है बिना स्किप करे। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो एक लाइक ज़रूर से कीजिएगा।
तो सबसे पहले मैंने एक मक्का ले ली है, इसे छील लेंगे। आप चाहे तो जो फ्रोज़न कॉर्न आते हैं वो यूज करें, पैकेट वाले भी आते हैं और खुले भी इजीली मिल जाते हैं। इस तरह से मैं इसे छील दूँगी और जो इसमें बाल से होते हैं इन्हें भी अच्छी तरह से साफ़ कर देंगे। ये मैंने भुट्टे को अच्छी तरह से साफ़ कर लिया है। अब हम भुट्टे के दाने निकालने के लिए हम इसे के बीच में से दो टुकड़े कर लेंगे। इसका जो दो टुकड़े करने के बाद जो इसके दाने हैं आसानी से निकल जाते हैं। इस तरह से देखिए कितने आसानी से इसके दाने निकल रहे हैं। बहुत ही आसान तरीके से ये दाने निकल जाते हैं। तो इस तरह से हम सारे दाने निकाल लेंगे। ये देखिए मैंने सारे दाने निकाल लिए हैं। अब हम इन्हें एक बार पानी से अच्छी तरीके से धो लेंगे, फिर इन्हें बॉईल करेंगे। तो ये मैंने धो लिया है इन्हें अच्छे तरीके से। तो यहाँ पे गैस ऑन करके मैंने तीन कप पानी ले लिया है एक बर्तन में। इसको अच्छी तरह से गर्म करेंगे और पानी को अच्छी तरह गर्म होने के बाद इसमें एक चम्मच नमक डालेंगे और साथ ही ये कॉर्न डाल देंगे। यहाँ पे गैस का फ्लेम मीडियम टू हाई रखेंगे और इन्हें बॉईल होने में आठ से दस मिनट लगेंगे।
हल्का सा इसे चम्मच से चला देंगे
और फिर इसे बॉईल होने दें। फ्रोज़न कॉर्न होते हैं जो उन्हें ज़्यादा समय नहीं लगता पकने में।
तो ये फ्रेश है तो इनमें थोड़ा समय लगेगा बॉईल होने में। ये देखिए ये बॉईल हो चुके हैं। देखिए इनका कलर भी चेंज हो गया है, लाइट येलो कलर के हो गए हैं ये। अब मैं इसमें एक फोड़ के देख लूँगी। ये देखिए आसानी से क्रश हो रहा है। तो अब हम यहाँ पे गैस का फ्लेम बंद कर देंगे। अब इसे हल्का सा ठंडा होने देंगे और इसका पानी है जो अलग कर देंगे। तो सावधानी से करेंगे क्योंकि पानी बहुत ज़्यादा गर्म है और इसे हम छलनी के द्वारा पानी को अलग कर देंगे।
ये देखिए मैंने इसका पानी निकाल दिया है और इसे गरम-गरम सर्व करेंगे। तो यहाँ पे मैं अब सबसे पहले थोड़ा सा मक्खन डाल रही हूँ। आप मक्खन की जगह बटर का भी यूज़ कर सकते हैं। और अब इसमें कटी हुई बारीक प्याज डालेंगे। ये मैंने एक छोटी सी प्याज को बारीक काट लिया है। और अब इसमें आधा सा टमाटर है जिसे मैंने बारीक काट लिया है। ये एक हरी मिर्च है, इसको भी मैंने बारीक काट लिया है। ये भुना हुआ जीरा है थोड़ा सा, ये थोड़ा chaat मसाला डाल दिया है। ये आधा चम्मच काली मिर्च डाल दी है। और अब ये थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर डाल दिया है। और आधा चम्मच हरी मिर्च लहसुन का पेस्ट डाल दिया है। एक चम्मच मेयोनीज डालेंगे, ये स्किप भी कर सकते हैं, ये ऑप्शनल है। और एक चम्मच टमाटो केचप डालेंगे, इसे भी डाल देंगे। इसकी जगह आप इमली की चटनी भी डाल सकते हैं। ये थोड़ा सा काला नमक डाल दिया है, नमक हमने पहले भी डाला है तो अपने टेस्ट अकॉर्डिंग डालें। ये थोड़ा सा नींबू डाल देंगे और अब हम इसे मिक्स कर लेंगे।
तो मसाला कॉर्न को मैंने अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है। बस अब गार्निश के लिए थोड़ा सा धनिया पत्ती डाल लेंगे और इसे गर्मा गर्म सर्व कीजिए। गर्मा गर्म ही ज़्यादा टेस्टी लगता है।
लीजिए, एंजॉय कीजिए सुपर टेस्टी corn chaat. आप इसे छोटी मोटी भूख में या फिर चाय के साथ शाम के टाइम बना सकते हैं। आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। मेरे तरीके से ज़रूर ट्राई करना। अगर आपको मेरी वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगी हो तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।